कहा जाता है इस धर्थी पर मा भगवान का रूप होती है मगर जब वही मा अपने बच्चे को मरने के लिए जाड़ियों में फेक दे तो उसे क्या कहेंगे ऐसा ही मामला बारहाट थाना चित्र के भागलपूर हष्टिया मुखे मार्ग पर नेमुआ होटल के समीब देखने को मिला जहां जन्व के कुछ दिर बाद ही किसी कल्योगी मा ने अपने नवजाद बच्चे को जाड़ियों में फेक दिया आने जाने वाले ग्रामिनों ने जहाड़ियों में बच्चे के रोनी के आवाज सुनी तो पास आकर देखा तो पाया की एक नवजाद सिसू जहाड़ि में फेका हुआ था जो बिलख बिलख कर रो रहा था बच्चे की किस्मत अच्छी थी कि उसके उपर किसी आवारा जानवर की नजर नहीं पड़ी थी बच्चे की एक जलक पाने के लिए ग्रामिनों का हुजूम उमल पड़ा बच्चे को जाड़ी में फेके जाने पर ग्रामिन तरहतरह की बाते कह रहे हैं लावारी सिसू फेके जाने की सूचना पाकर पुन्सिया बजारनिवासी ग्रामिन चिकित सक बिवेका नंदर उनकी पतनी ममता दिवी मौके पर पहुँचे और बच्चे को गोद लेने की इक्छा जताई वहीं नवजात सिसू फेकी जाने की सूचना पर बाराहाट पीचसी द्वारा एम्पूलेंस भेज कर नवजात को अस्पताल लाया गया जहां डाक्टरों ने बच्चे का स्वास्त परिच्छन किया मामले की सूचना चाइल्ड हेल्पलाइन की टीम को दी गई चाइल्ड हेल्पलाइन की स्दस्यों के पहुँचने के बाद ही बच्चे को इच्छुक दमपत्ती को गोदलेने या अन्य बिकल्प की जानकारी दी जाएगी अब आप बच्चे को रखने के लिए तयार है ना अन्य बिकल्प की बिए थमने का नाम नहीं ले रही है हर एक योजनाओं के तहट भेजी गई रासी को निकालने के लिए लोग बैंकों के बाहर सुबह से ही चपल जूता रखकर नंबर लगा रहे हैं आर्थिक तंगी से जूज रहे लोग पेट की आग को सांध करने के लिए सरकार की और से हरे की योजना के तहट खातों में भेजी गई रासी के निकासी के लिए सुबह सही बैंकों के बाहर भीड जुटानी सुरू कर देते हैं ऐसे ही अमरपूर के डुमरावा एस्थित यूको बैंक के बाहर लोग सुबह पाँच बजे से ही सड़क पर चपल जुता रखकर नंबर लगाना सुरू कर देते हैं या नज़ादा रोजाना देखने को मिल रहा है बैंकों के बाहर लोगों की बिर्ड इस तरह से जुड़ जाती है कि सोसेल डिस्टेंसिंग का पालन करा पाना मुस्किल हो जाता है यूको बैंक डुमरावा के साखा प्रबंदक पंकज बर्मा ने बताया कि इस बैंक में 30 हज़ार से अधिक खाता धारक है सरकार दोड़ा जंधन मनरेगा मजदूरी गैस सब्सीडी बिद्धा पैंसन सहित अन इसकीम की रासी लाभुकों के खाते में भेजी है लोगों को रासी देने के लिए 4 कैस कांटर बनाये गए हैं रोजाना लगभग 500 लोगों को रासी दी जा रही है सरकार के तमाम गाइडलाइन का पालन करने के बावजूद सोचल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं हो पा रहा है पुलीस की मदद ली जा रही है और लगातार कोरोना संक्रमन से बचने के लिए माइकिंग कराई जा रही है इसके बावजूद लोग मानने को तयार नहीं है बात ही एक हमारी साखा में जो किसान न पैसा भेशा है वो पैसा आया है गरीब कल्याण का 500 रुपय, 9 रुपय आया है इसके लाब बच्चे सब पैसा आया है और PM किसान का पैसा है इन सब को मिला के 20 साखा में बैठते हैं पूरे देश में कुरुणा वरस के प्रकोप से जहां आम लोगों में दहसत फैली हुई है वहीं दूसरी तरफ कोरोना वारस से बचाव को लेकर सहर के समाज से भी एक जूटता दिखाते हुए आम लोगों को इस वारस से बचाव के लिए अमरपूर के समाज से भी सत्यम कुमार महतो और भोला महतो चंदन्तिवारी यों अजीत पुद्दार के दोरा किये गये कार्यो की जम कर सरहना हो रही है इन्होंने गुरुवार के दिन पूरे छेत्र को सनेटाइज करने का बिला उठाया इसी कड़ी में गुरुवार के दिन अमरपूर खेमी चक सलेमपूर गलेमपूर बिसंबर चक गाउं को सनेटाइज किया गिया इस अबसर पर समाज से भी सत्यम मह तो यहम चंदन तिवारी ने बताया कि मानब सेवा से बढ़कर कोई दूसरा कारे नहीं होता है। नागो यादब मुनिलाल मंडल मनोज यादब चेरू मंडल सेखर सिंग समेत पेट्रोल पंप के कर्मियों ने सयोग किया। इसको सनिटाइज किया जाए। जैसे कि आप देख रहे हैं, यह भी संबर्चो गाओं है। यहाँ पे सनिटाइज कर रहे हैं इसको सनिटाइज कर रख रहा है। इसके लिए हम लोग ने यह पीडा उठाई है कि आज विकत तीन दिनों से हम लोगों ने पूरे परखंड में सेनिटाइज कर रहा है। हम और हमारे बड़े भाई चंदन तिवारी दोनों मिल के पूरी लगन से हमरपूर को पूरे सनिटाइज कर रहा है। हम लोग सोचल डिस्टेंस को रखते हुए हम लोग उसका पालन करते हुए मास्क लगा के और पब्लीक से का भी रहे हैं कि सोचल डिस्टेंस का पालन रखना है उसलिए हम लोग उसका पालन करते हुए सनिटाइज कर रहे हैं। लोग डाउन को प्रभावी बनाने के लिए बाका डियम सुहरसभगत और एसपी अरुबिंद गुपता द्वरा जारी किये गए संयुक्त आदेश के मद्दे नजर इसका असर चेक पोश्ट पर देखने को मिल रहा है। गुरुवार को पंजवारा इस्ति जारकन बॉडर चेक पोश्ट पर कली सकती देखने को मिली। इसे अनुपालन करने का निर्देश दिया गया। पूच्टाश के करम में उने बताया कि दुरगापूर में एक कारन कमपनी में काम करते थे जहां काम बंद होने के बाद ये लोकडाउन खुलने का इंतिजार कर रहे थे। लेकिन लोकडाउन के अवधी बढ़ जाने और काम के ठप रहने की वज़ा से ये मंगलवार को सैकिल से ही जारखन के रास्ते अपने घर अररिया जिला जाने के लिए निकले थे। इसी करम में ये पंजवारा इस्तित चेक पोश्ट पर पहुँचे जहाई ने स्कैनिंग के बाद अपने गंतवी की और भेज दिया गिया और उन्हें घर जाकर होम कुरिंटीन में रहने का निर्देश दिया गया है।